Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत के fresh coal and power crisis की। आपको याद होगा कि पिछले साल अक्टूबर में भी जो कोयले की सप्लाई है उसमें crisis आया था और उसकी वजह से पावर crisis हो गया था देश भर में और पावर कंपनीज के शेयर बहुत ही ज्यादा तेजी से भागे थे। तो सेम पैटर्न दोबारा देखा जा रहा है कि जो Coal Crisis बढ़ रहा है और उसकी वजह से पावर crisis हो सकता है और इसकी वजह से कल पावर के शेयर्स में तेजी भी देखी गई। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए भारत के कोयले के सप्लाई crisis की, तो ये दूसरा ऐसा साल हो सकता है जिसमें कि कोयले की सप्लाई का crisis देखा जा रहा है। पिछले साल अक्टूबर में भी कोयले की सप्लाई में crisis हुआ था जिसकी वजह से पावर के जो शेयर्स हैं, इवन Coal India के शेयर्स में काफी तेजी देखी गई थी और दोबारा से ऐसे साइन दिख रहे हैं कि ये crisis आ सकता है। हालाँकि इस बीच में जो Coal India है, जो कि भारत का लगभग 80% कोयला प्रोड्यूस करने वाली कंपनी है, इन्होंने record coal production की है। फाइनेंशियल ईयर 2022 में इनकी जो प्रोडक्शन है 622 मिलियन टन रही है और पिछले साल में सिर्फ वो 607 मिलियन टन थी, यानी कि record production हुई, हुई है, लेकिन फिर भी जो पावर की डिमांड है वो बहुत तेजी से बढ़ रही है और इसकी वजह से कोयले की डिमांड में भी वृद्धि देखी जा रही है। और इसके चलते Coal India जो अपने इंडस्ट्रियल कंज्यूमर है, यानी कि जो नॉन पावर प्लांट वाले कंज्यूमर हैं, वहाँ पे अपनी डिलीवरीज को रेस्ट्रिक्ट कर रहा है, क्योंकि जो पावर प्लांट पे जो स्टॉक पाइल टारगेट होना चाहिए कि इतना भाई कोयले का स्टॉक रहना चाहिए, उससे नीचे पे आ गया है। और अभी तो जो ट्रेडिशनल जो समर की डिमांड होती है, पीक डिमांड, वो अभी आनी बाकी है। तो ऐसा बताया जा रहा है Bloomberg की रिपोर्ट के हिसाब से कि जो Coal India है वो नॉन पावर सेक्टर को जो डेली बेसिस पे 2,75,000 टन कोयला सप्लाई कर रहा है, जो कि 17% कम है रेगुलर जो इनका डेली वॉल्यूम होता था उससे। और कुछ एल्यूमिनियम प्रोड्यूसर जो कि लार्जेस्ट electricity यूजर होते हैं देश के, उन्होंने कहा है कि domestic coal के लिए इन्होंने March में 450% तक का प्रीमियम पे किया है। और जो smelters हैं, यानी कि जो ओर से मेटल बनाते हैं, वो बहुत ज्यादा एंशियस है कि भाई पिछले साल की तरह अगर दोबारा से सप्लाईज में प्रॉब्लम आई तो इनके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, क्योंकि इस टाइम पे जो इंपोर्टेड कोल है, यानी कि भारत से बाहर का अगर अभी कोयल कोल मंगाना चाहें तो उसमें भी प्रॉब्लम है, क्योंकि उसके भी प्राइसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ चुके हैं और खासकर रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से। इसके अलावा जो रेलवे कैरेजेस है उनकी लिमिटेड अवेलेबिलिटी है और उसकी वजह से जो कोयला है वो प्रोडक्शन हब से ट्रक से डिलीवर किया जा रहा है, जो कि इसकी डिलीवरी को काफी स्लो बनाता है। और अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि भाई अभी भी हम कोयले पे इतना क्यों डिपेंडेंट है, हम रिन्यूएबल एनर्जी से अब तो बिजली जनरेट करते हैं। तो उसके लिए अगर आप 31 जनवरी 2022 का मिनिस्ट्री ऑफ पावर का डेटा देखेंगे, जो हमारा इंस्टॉल्ड जनरेशन कैपेसिटी है पावर का, उसमें से आज भी 59.7 परसेंट फॉसिल फ्यूल से जनरेट किया जाता है, जिसमें कि कोल का 51.6 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है, यानी कि सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन कोल का है। इसके अलावा गैस, लिग्नाइट और डीजल से बाकी का लगभग 8 परसेंट के आसपास जनरेट किया जाता है। और रिन्यूएबल एनर्जी की बात की जाए, इसमें काफी तेजी से वृद्धि आई है। पिछले साल नवंबर में 40 परसेंट का जो आंकड़ा था उसको क्रॉस किया है, जो कि हमारा टारगेट 2030 का था तो उसको काफी पहले हमने क्रॉस किया है। लेकिन अभी भी सिर्फ 40.3 परसेंट ही नॉन फॉसिल फ्यूल यानी कि जो हाइड्रो है, विंड, सोलर और दूसरे जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज हैं उससे जनरेट किया जाता है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो जो भारत की कोल मिनिस्ट्री है उन्होंने 45 मिलियन टन का टारगेट सेट किया था कि भाई इतना जो स्टॉक है कोयले का होना चाहिए पावर प्लांट में, लेकिन अगर हम संडे के नंबर्स की बात करें तो 25.2 मिलियन तक ये गिर चुका है। इसके अलावा जो फ्रेट कैपेसिटी है वो हैम्पर हुई है, क्योंकि जो दो नई रेलवे लाइन आनी थी उसके कंस्ट्रक्शन में डिले चल रहा है और अब उम्मीद की जा रही है कि March 2023 तक कंप्लीट होगा। हालाँकि इस बीच में जो रेलवे ऑपरेटर्स हैं उन्होंने एक लाख और डब्बों के लिए टेंडर जारी किया है ताकि जो कैरेजेस की सप्लाई है उसको एड्रेस किया जा सके। और अगर आप कंपैरिजन के लिए देखना चाहते हैं तो एक जो सिंगल रेलवे कैरेज होता है वो 4000 टन कोयले को कैरी कर सकता है और वहीं पे जो एक ट्रक है सिर्फ 25 टन कोयला कैरी कर सकता है। तो ये बिल्कुल भी ऑल्टरनेटिव की तरह यूज नहीं किए जा सकते ट्रक, ये सिर्फ एकदम जब इमरजेंसी होती है तभी यूज किया जा सकता है। तो जब तक रेलवे कैरेजेस की सप्लाई दोबारा से नॉर्मल नहीं होती है तो ये प्रॉब्लम और भी रह सकती है। यहाँ तक कि जो Indian captive power producer association के सेक्रेटरी जनरल है उन्होंने कहा है कि भाई अगर आप बोलते हैं कि रोड से कोयले को आप ट्रांसपोर्ट करो तो ये इस तरह से है कि आप कोयले की सप्लाई कर ही नहीं रहे, क्योंकि को, कोयले को ट्रक से जो कैरी करना बहुत ही ज्यादा इनएफिशिएंट है, कॉस्टली है और पॉल्यूटिंग भी है। इसके अलावा अगर बात की जाए कि भाई इसकी वजह से क्या पावर क्राइसिस आ सकता है, तो डेफिनेटली विद इन सिक्स मंथ्स ये दोबारा से पावर क्राइसिस देखा जा सकता है। अक्टूबर 2021 में हमने देखा था कि भारत में बहुत बड़ा पावर क्राइसिस आया था और दोबारा से ऐसा लग रहा है ऐसा हो सकता है, क्योंकि March में जो समर बढ़ने की वजह से जो डिमांड बढ़ी है उसकी वजह से डिमांड सप्लाई गैप हो गया है और जो स्पॉट पावर के प्राइसेस है यानी कि जो पावर को एक्सचेंज पे ट्रेड किया जाता है वो बहुत तेजी से बढ़ रहे थे। इसलिए जो सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन यानी कि सीईआरसी जो रेगुलेटर है उनको बीच में आना पड़ा और उन्होंने इसमें कैप लगाई है प्राइस स्पॉट पावर के प्राइसेस में, ताकि जो पावर जनरेशन कंपनी है इस मौके का फायदा उठा करके जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है उनके साथ उनको नुकसान ना पहुँचा सके। तो इन्होंने सीईआरसी ने फ्राइडे को एक ऑर्डर जारी किया है जिसमें कि जो पावर के स्पॉट प्राइसेस है उसको बारह रुपए पर यूनिट पे फिक्स कर दिया गया, यानी कि कैप लगा दी गई है, इससे ज्यादा ये प्राइसेस नहीं हो सकते। हालाँकि इस बीच में जो ट्रेडेड लेवल था वो बीस रुपए तक पहुँच चुका था। और रेगुलेटर ने इस ऑर्डर में यह भी बोला है कि अट्ठावन हजार सात।
मेगावाट जो इंस्टॉल्ड जनरेशन कैपेसिटी है वहां पे किसी ना किसी वजह से आउटेज देखी जा रही है और इसमें से 4323 मेगावाट तो ऐसी है जहां पे जो थर्मल कैपेसिटी है उसमें कोयले की शॉर्टेज की वजह से आउटेज देखी जा रही है। और इन्होंने बोला कि 25 March को 4060 मेगावाट की रिकॉर्डेड पीक शॉर्टेज देखी गई और ओवरऑल अगर हम बात करें तो अड़सठ पॉइंट एट सिक्स मिलियन यूनिट्स की शॉर्टेज देखी गई है। अगर हम इसको कंपेयर करें तो पिछले साल अक्टूबर में 82 मिलियन यूनिट्स की शॉर्टेज देखी गई थी। तो अभी ये इसको क्रॉस नहीं किया है लेकिन इसके काफी पास पहुंचने वाला है। तो ये डेफिनेटली एक बहुत बड़ा बर्निंग इशू है और पावर क्राइसिस हो सकता है कि आने वाले वीक्स में बहुत तेजी से बढ़े और इसका आपने शेयर प्राइसेस पे भी इंपैक्ट देखा होगा। कल अगर आप पावर कंपनीज के जो पावर जनरेशन या डिस्ट्रीब्यूशन में इन्वॉल्व हैं उन कंपनीज के शेयर में आपने देखा होगा तेजी आई है। हालांकि इसके पीछे कुछ और भी रीजन थे, जैसे अदानी पावर में 10% की सर्किट देखा गया, टाटा पावर में लगभग 8.5% का इंक्रीज देखा गया, NTPC में 3.4%। तो पावर कंपनीज के जो शेयर्स हैं साफ-साफ दिखा रहे हैं कि क्राइसिस आ सकता है, तो इसके ऊपर हमें नजर रखनी होगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.